अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब और इस कम्प्लेटली फ्री और ये बेल बटन को ज़रूर दबाएए टू कीप अपडेटेट माइ लेटेस वीडियोज अगर आप मेरे चैनल मैं हूं शोमी और आज है सेटर्डे और मैं अभी रेडी हो गई हूं आप देखे सकते हो और हम दोनों आज कहीं बाहर जा रहा है और मैं कहां जाओंगी वो में जाने के बाद ही आप लोग को बताओंगी तो चलिए पटपट निकलते हैं नहीं तो लेट हो जाएगा और आज मैं पहनी हूं ये वाला एक ब्लैक कलर का टॉप जो की मैंने ली अगर आप मेरा क्लाफ पैक्टरी वीडियो नहीं देखे हो तो प्लीज मेरा जो चैनल में क्लाफ पैक्टरी वीडियो है वो ज़रूर देखना तो आपको मिल जाएगा ये वाला जूइलरी और ये है मेरा आज का लूक्स तो चलिए चलते हैं तो अभी हम लोग आ गए है फॉल कर इधर से हम लोग बास पकड़ के जाएंगे केलपी स्कूर के एक जगा तो वो जगा मैंने नेट पे सर्च करके देखा है बहुत अच्छा है इसलिए हम लोग उन्याज की प्लाइन किया है कि जाएंगे तो हम लोग है मार्केट से इधर ट्रेन पकड़ के आया है अभी इधर से बास लेना है बट बास आने में फिप्टीर मिनिट्स लेट है तो अभी वेट कर रहे है इधर और यह हम लोग आ गए है केलपीस इधर से जिधर जाने वाले है थोड़ा सा वॉक करके जाना पड़ता है टेन मेंट्स तक लगेगा तो चलिए पहले वॉक करके उधर चलते हैं उसके बाद मैं अब से मिलती हूँ और यह देखिए हम लोग आ गए है अल्मोस्ट आप लोग भी समझ गए होंगे कि हम लोग कहां आए हैं हाँ यह जो स्ट्राक्चर दिख रहा है इधर ही हम लोग जाने वाले है अब भी से दिख रहा है थोड़ा सा और अभी हम लोग एक दम पास आ गए है और आप देखी सकतों कि यह है होर्स हेड स्कल्प्चर यह बहुत ही हुज यह मतलब जाइंट लग रहा है मुझे और इसका जो हाइट है वो है 30 मीटर और जो मिटल है वो है स्टिल मिटल से यह बनाया गया है और केल पिस जो है इसी के लिए बहुत ही फेमस है लिए हॉर्स के लिए ही फेमस है झाल जाओ झाल एंग झाल डाओ दोग्वर्स के लिए फेमस हैं और यह दिखिए मैं एक अलग एंगल से यह वीडियो ले रही हूँ इधर से वह हॉर्स हेड नहीं दिख रहा है लेगिन थोड़ा सा चलने के बाद थोड़ा-थोड़ा करके और एक जो हॉर्स का हेड है वह थोड़ा-थोड़ा दिखेगा तो अभी दिख रहा है और यह देखिए यह साइड में जो कनल है इसे के उपर ही यह हॉर्स हेड बना गया है तो यह रहा यह कैनल और यह हॉर्स हेड और इसके सामने यह अच्छा सा पार्क और पीछे में यह हिलका एफेक्ट सब मिला के एक सटर्डेस पेंट करने के लिए यह जगा बहुत ही अच्छा है मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा और यह जगा पुरा एकदम शान्थ ह तो अभी हम लोग निकलने बाले है क्योंकि बहुत तेज हावा चल रहा है तो मुझे और ज्यादा अच्छा नहीं लग रहा है तो हॉट कॉफी पी रहा है अभी और इधर रात पे जो हॉट से इधर बहुत अच्छा लाइटिंग होता है अभी तो समर के टाइम है इसलिए अभी इधर धूप जादा देर तक रहेगा तो इसलिए इसका जो लाइटिंग है वो देखने को नहीं मिलेगा क्यूंकि अभी टाइम होआ है 430 तो इतना देर तक तो नहीं रूख पाएंगे लेकिन विंटर के टाइम में जब आएंगे तो वो लाइटिंग ज़रूर दिखने को मिलेगा तो वो ट्राइ करेंगे एक बड़ विंटर के टाइम में आने के लिए तो अभी चलिए घर चलते बापस और यह देखिए हर एक एंगल से होर्सेड अलग तरकी विक्राएं मैं बहुत दूर से यह वीडियो ले रहे हूं तो अलगी विक्राएं होर्सेड तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा यह जगा आप लोग को भी कैसा लगा यह एक एलपिस का टूर मुझे कॉमेंट करके बताना और यह वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए क्यूंकि आपका सबस्क्रिप्शन मेरे लिए बहुत ही इंपर्टेन है और मेरा यह वीडियो को शेयर इंड लाइक जारू किजिए और मेरा नेक्स्ट वीडिय तब तक के लिए बाबाई